ये new interesting exciting वीडियो में आप सभी लोग का स्वागत है मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty and Bank Nifty Option Chain के बारे में उसको समझने की कोशिस करेंगे understand करेंगे कि यहाँ पर expiry से पहले क्या market में कल एक बड़ी ग्रावट आ सकती है या फिर market sideways में consolidate करने की कोशिस करेगा अब कौन से important level है जिसके बाद आपको one way selling देखने को मिल सकती है 200-300 point की Nifty के अंदर और bank Nifty में करीब 500-600 point की है तो उस level को हम discuss करने की कोशिस करेंगे तो जल्दी से इस वीडियो को start करते हैं क्योंकि एक दिन पहले का trading session है और जिस तरीके से आज निफ्टी अपने top से गिरा है और bank Nifty भी अपने high से गिरा है उस तरीके से लगता है कि expiry around 16-500 के आसपास हो सकती है तो उसको समझने के लिए सबसे पहले हम चलेंगे चार्ट पे तो market at 11 के वीडियो में मैंने आपको आज का almost important point बताया था कि market एक negative price action बना रहा है और अगर आज का जो make or break level होगा वो 16,800 ही होगा 800 के नीचे अगर हम निकले तो फिर आपको एक अच्छी घासी selling देखने को मिलेगी और अच्छी गरावट देखने को मिलेगी तो जैसी second half में 16,800 के नीचे हम निकले आपको one way around 16,500 तक की गरावट देखने को मिली तो देखा जाए तो almost 200 point तो यह one way गरावट आई थी उसके बाद यह additional 50-100 point की गरावट देखने को मिली थी बट काफी अच्छा profit यहाँ पर मिला सेम चीज बैंक निफ्टी में बताया गया था कि अगर यह उपर की तरफ टिक नहीं पाता है और लोग को break करता है तो जैसी low break हुआ one way इसमें भी selling देखने को मिली थी ठीक है तो काफी अच्छा profit यहाँ पर दोनों इंडेक्स में कमाने को मिला क्योंकि मैं थोड़ा सा negative था मैं कल भी negative था कल मैंने अपना stop loss टिकर कराया था और आज भी मैं टॉप से negative था कल के वीडियो में मैंने आपको clearly बता दिया था कि यह 200-day moving average बहुत important है इसके आस-पास nifty अगर चाहता है तो chances is very high कि आपको एक negative candle देखने को मिलेगी और वो हमें काफी अच्छी बड़ी negative candle देखने को मिलीए ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिएगा बहुत important point बताने जा रहा हूं मैं जो आपके काम आएंगे in the future ये चीज़ समझ लीजिए क्योंकि यहाँ जो condition बन रही है that is the breakout failure की ठीक है उसको मैं यहाँ पर explain करूंगा तो आपको बहुत चीज़ें clear होंगी तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं option chain data की तो option chain data में जो nifty की closing आई है वो आई है 16660 की ठीक है तो 16660 की closing आई है तो currently अगर 16700 की जो put देखोगी वहाँ पे कितना है 18 lakh का open interest खड़ा हुआ है 16700 की call पे करीब 23.8 lakh का open interest है 16800 की call पे 24.6 lakh का open interest है और put पे स्रिफ 8.8 lakh का open interest खड़ा है जो कि सुभे almost 25 lakh से ओपर का open interest था इसी लिए मैंने आपको सुभे यह चीज़ बोली ती कि आज का जो day है उसका जो make और break level है वो 16800 ही है क्योंकि 16800 पे fresh put writers आयते है और जाइड सी बात ह fresh put writers मतलब उन्होंने आज के दिन put write करी है तो आज के दिन अगर 16800 बेक हो जाता है तो उनको आज ही से loss होने लगेगा क्योंकि अभी तो expiry होने में दो दिन है और जैसी नीचे market trade करने लगा 16750 के immediately वहाँ पे क्या हुआ long unwinding का pressure market को और नीचे ले गया अब नीचे की तरफ द दुबारा से selling देखने को मिलेगी जब तक 16500 को hold कर रहे है तब तक यहाँ पे market 16700 से लेके 16500 के बीच में trade करने की कोशिस करेगा और 16800 आपके लिए important resistance का काम करेगा और strong resistance जो बन गए हो 16900 और 17000 बन गए यह चीज आपके लिए लिए यहाँ पे समझ लीजिए अब चलते है चार्ट पे और चार्ट को understand करते हैं कि चार्ट पे कौनसे important points मैं आपको बताने जा रहा हूँ ठीक है तो सबसे बहले निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं और यह है निफ्टी का चार्ट और यह सब चीज हटा देता हूँ यह 200 day moving average आपको बिलकुल ध्यान रखना है जो की 17000 पर आ रहा है 17000 के ऊपा continuous closing आती है यानि जिस दिन भी closing आ गई वो दिन आपको 300-400 point का moment निफ्टी के अंदर देखने को मिलेगा ठीक है पहली चीज़ दूसी चीज़ एक important trend line का breakout हुआ था कल के trading session में आप देख सकते हो यह और यह breakout failure होने के chances पूरे-पूरे बन गए है ठीक ह तो अगर आप 16500 के नीचे कभी भी निकलते हो ठीक है ना 16500 के नीचे अगर आप किसी भी दिन जिस दिन भी आप 16500 के नीचे trade करना start किये तो आप समझ लीटेगा कि यह एक बहुत बड़ी गरावट आएगी क्यों आएगी उसके पीछे का reason है देखिए सबसे पहली चीज़ यह एक breakout हुआ है ठीक है अब यह एक important trend line दी breakout हुआ तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने क्या किया है long position create करी है अब इस long position का जो एक psychological stop loss है वो 16500 ही है ठीक है और आज ही के दिल में nifty ने एक negative candle बना दी जो की almost 1660 की closing किये है तो यह जो long करने वाले हैं यह बहुती बुई तरीके से आप first चुके है ठीक है तो यहाँ पर आप समझ लीजिए अगर इनका stop loss टिगर होगा वो कहाँ पर होगा 16500 की क्योंकि psychological level है और जैसी 16500 break हुआ तो फिर आपको एक तेज ग्रावट देखने को मिलेगी क्योंकि यह ज इसी long unwinding आएगी market में pressure नीचे के तरफ घहर आएगा इसलिए एक तो आपको selling का pressure और प्लस long unwinding का pressure market को और तेजी से नीचे लेडा सकता है इसलिए आपको 16500 की नीचे aggressive sell करना है यह चीज़ आपके लिए लिए समझ लीए 16500 की नीचे आप trade करते रहते हो आप aggressively short करो target आपके यहां पर निकलता है यानि 300 point की गिरावर्ट देखने को मिल सकती है 16500 की नीचे निफ्टी के अंदर ठीक है अब बात कर लेते हैं shorter time frame में उसको भी समझ लेते हैं तो यहां पर आज के trading session का आपको view already पता है अब देखने कल क्या हो सकता है तो 15 minute का यहां पर मैं लगा रहा हूँ और आपको clearly दिखेगा कि यह आमारे पास एक important level है ठीक है जहां पर इसमें आज के दिन support लिया है और अगर कल यह इस level के नीचे निकलता है तो chances very high कि यह 16500 को break कर देगा और फिर जो next target होगा वो 16370 का निकल के आता है उपर जब तक हम दुबारा से 16750 की उपर नहीं निकलते तब तक हम यहाँ पर buying की बाते नहीं करेंगे 16750 की उपर निकलता है निफ्टी तभी हम यहाँ पर buying के बारे हम सोचेंगे अगर कोई gap up opening होती है let us suppose 16800 के आसपर निफ्टी खुल जाता है किसी भी reason से तो वहाँ से हो सकता है दुबारा से आपको एक selling देखने को मिले तो आप उसके लिए पहले से ही prepare रहेगा क्योंकि दिखे जिन लोगों ने long किया था अगर यह market उपर gap up खुलता है तो कहीं न कहीं कुछ लोग exit भी करेंगे अपनी position को तो उसका pressure भी market में बना रहेगा तो इसलिए मैं आपको बोल लोग कि जब तक market अब यह 16930 के उपर नहीं निकलता तब तक आपको buy के बारे में सोचना नहीं चाहिए और जब यह निकल जाता है तब आप strongly buying के बारे में सोच सकते हो ठीक है और नीचे आपको जैसी यह low break होता है 16550 का आज के दिन का तो आपको यहां पर sell करना चाहिए बात कर लेते हैं bank nifty की तो bank nifty को भी देख लेते हैं यहां पर किस तरीके से कामकाच यहां पर हुआ है देखे bank nifty में अगर देखा जाये तो यहां पर 15 minute का candle लगाता हूँ कल के trading session में भी यह बहुत दीरे slowly slowly उपर गया था और अटक रहा था और आज के trading session में भी यह दो बार attempt करके almost इसने double top यहां पर बनाके यह एक पूरी गिरावट देखने को मिली और अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो यह पूरा एक m pattern था ठीक है यह उपर गया और फिर exactly वहां से यह एक breakdown देखने को मिला है ठीक है तो नीचे अगर यह द नीचे अगर यह continuously trade करता रहता है तो वहां पर sell में ही रही है यह आपको 34,000 तक easily गिरता हुआ दिखाई देगा क्योंकि bank nifty में still weakness है और जैसे की anxiety बात है oversold market से इतना sharp bounce back देखने को मिलाता तो यह थोड़ा सा और यहां पर गिरावट देखने को मिल दखती है 34,000, 33,000, 800 तक important target के लिए तो उसको भी देखते हैं यह देखो इसके लिए सीज़ा सीज़ा important target यह ही है क्योंकि यहां से अगर यह गिरावट गहराता है और 34,700 के नीचे trade करता है तो फिर सीज़ा सीज़ा आपके पास यह zone पूरा खुलता है इसमें जो पहला target होगा 34,200 का होगा 34,200 जैसी आपको भाय करना है जब यह 30,500 के ऊपर close दे दे क्योंकि यह बहुती ज़ादा pressure फील कर रहा है जाने की कोशिस तो करता है लेकि immediately selling आती है फिर जाने की कोशिस करी फिर immediately selling आई है और second half की selling यह indicate करती है कि market यहां से दुबारा से trending हो सकता है तो इसको यह आप थोड़ा सा cautious view करके चलिए और negative side पर आप definitely यहां पर sell करके काम कर सकते हो बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट की तो डाव फूचर देख लेते हैं कैसा कामकाच कर रहा है अभी currently यह 23 point के आसपास यहां पर आप देख सकते हो 23 point के आसपास यह कामकाच कर रहा है है इंट्रडे में काफी नीचे तक गया था बट इस्टिल यह कह सकते हैं हम की नेगेटिव साइट पर कामकाच कर रहा है नीचे रेकवरी तो देखने को मिली है बट यहां पर समझ लीजिए कि अल्मोस्ट यह अपने जो रिसेंट लो है उसके आसपास ही ट्रेड कर रहे हैं तो एक चीज़ यहां पर समझ में आ रही है कि कहीं न कहीं यहां पर ग्लोबल मार्केट में थोड़ा बहुत प्रेशर बना रहेगा कल तक जब यूएस की जो फेट के जो अनौंसमेंट है या आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरू करिए का और चैनल को जो सब्सक्राइब करें लिए क्योंकि मैं सुधी लेकर आता रहूँ हर दिन आपके लिए ने वीडियो ऐसी किता है शुक्रिया दोस्तो जैह हिंद